जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel Sk Jobs Gyan में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम जिस वैकेंसी के बारे में बात करने वाले हैं वो Income Tax Department के द्वारा आपके लिए Income Tax Inspector की, Tax Assistant की और मल्टीटास्किंग स्टाफ की आपके लिए अलग अलग वैकेंसीज जारी की गई हैं। तो दोस्तों, आगे हम आपको वीडियो में इसी के बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं कि इसमें आपको क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया गया है और आप इसके लिए कैसे अप्लाई करोगे। तो दोस्तों, वीडियो को एंड तक जरूर देखें ताकि आपको इसके बारे में पूरी जानकारी मिल सके। और दोस्तों, अगर आप हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल Sk Jobs Gyan को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल के आइकन को दबाएं ताकि आगे भी हम आपके लिए ऐसे ही और नई नई वैकेंसीज़ की डिटेल लेकर आते रहें। तो दोस्तों, ये Income Tax Department की ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जिससे हम आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो दोस्तों, इस फॉर्म की जो आपकी लास्ट डेट है वो तीस नौ दो हज़ार इक्कीस तक आप इसके लिए रजिस्टर्ड पोस्ट के ज़रिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, अब बात करते हैं इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। तो दोस्तों, इसमें जो आपकी पोस्ट है इनकम टैक्स ऑफिसर की, इसमें आपको टोटल तीन पोस्टें जारी की गई हैं, जिसमें आपकी सैलरी जो है चौवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये तक रहेगी। और इसके अलावा जो नेक्स्ट वैकेंसी है Tax Assistant की, इसमें आपको टोटल तेरह पोस्टें दी गई हैं और इसमें जो आपकी सैलरी है वो पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार सौ रुपये तक रहेगी। और इसके बाद जो आपकी नेक्स्ट पोस्ट है मल्टीटास्किंग स्टाफ की, इसमें आपको टोटल बारह पोस्टें दी गई हैं और इसमें जो आपकी सैलरी है वो अठारह हज़ार से लेकर छपुंजा हज़ार नौ सौ रुपये तक रहेगी। और दोस्तों, इसके बाद बात करते हैं इसकी एज लिमिट की। तो इसमें जो आपकी पोस्ट है इंस्पेक्टर ऑफ इनकम टैक्स की, इसमें आपकी एज लिमिट अठारह से तीस साल तक दी गई है। और जो आपकी नेक्स्ट वैकेंसी है Tax Assistant की और MTS multitasking staff की, इसमें आपकी एज लिमिट अठारह से सताईस वर्ष तक दी गई है। और दोस्तों, इसमें जो आपकी रिलैक्सेशन है वो आपको यहाँ पर दी गई है, वो आप इसकी नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर अच्छी तरह पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों, अब बात करते हैं इसकी इसेंशियल क्वालिफिकेशन की। तो इसमें जो आपकी पोस्ट है इंस्पेक्टर ऑफ इनकम टैक्स की, इसके लिए आपकी डिग्री होनी चाहिए रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से। और नेक्स्ट जो आपकी पोस्ट है Tax Assistant की, इसके लिए भी आपकी डिग्री होनी चाहिए रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से और आपकी डाटा एंट्री की स्पीड आठ हज़ार की डिप्रेशन पर आवर होने चाहिए। तो दोस्तों, इसके बाद जो आपकी लास्ट वैकेंसी है मल्टीटास्किंग स्टाफ की, इसमें जो आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो आपकी टेंथ पास होनी चाहिए, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसके बाद इसमें आपको स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स एलिजिबिलिटी के बारे में बताया गया है कि आप जो कौन कौन से स्पोर्ट्स वाले इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, वो आप इनकी नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर यहाँ से अच्छी तरह रीड कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसके बाद आपको इसमें जो आपके Sports merit in sports events और गेम्स हैं उसमें आपके सर्टिफिकेट कहाँ कहाँ से होने चाहिए वो भी आपको इसमें दिया गया है, जैसे international, national, inter university, national sports games for school या फिजिकल एफिशिएंसी ड्राइव, तो वो आप यहाँ से इसे रीड कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके बाद इसमें जो आपकी गेम्स रहेगी कि कौन कौन सी गेम्स वाले इसके लिए एलिजिबल हैं वो भी आपको गेम्स का चार्ट दिया गया है, वो आप यहाँ से इसे अच्छी तरह पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों इसमें जो आपकी टोटल गेम्स हैं वो 64 गेम्स वाले इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि आप इसके लिए अप्लाई कैसे करोगे। तो इसका जो एप्लीकेशन प्रोफॉर्मा है वो आपको इस एड्रेस पर सेंड करना है। Income tax officer headquarter admin principal chief commissioner of income tax UP east आयकर भवन पाँच अशोक मार्ग लखनऊ बाईस आठ जीरो एक पर आपने इसे रजिस्टर्ड पोस्ट के जरिए तीस नौ दो हज़ार इक्कीस से पहले पहले फॉर्म जो है वो आपका इनके पास पहुंच जाना चाहिए। तो दोस्तों इसमें जो आपके सर्टिफिकेट्स लगेंगे उसमें आपका मैट्रिक का सर्टिफिकेट लगेगा डेट ऑफ बर्थ के प्रूफ के लिए, और इसके बाद आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन के प्रूफ्स होंगे और आपका स्पोर्ट्स और गेम्स के सर्टिफिकेट होंगे S C S T O B C caste certificate के लिए, और आपका copy of Aadhaar card, Aadhaar card की एक कॉपी आपको साथ में लगानी पड़ेगी। तो दोस्तों अब बात करते हैं इसके एप्लीकेशन परफॉर्मे की। तो इसकी जो नोटिफिकेशन है इसमें आपको इसका एप्लीकेशन परफॉर्मा भी दिया गया है जो आपने फिल करना है। तो इसमें आपने सबसे पहले कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई करोगे उसके सामने आपको टिक का निशान लगाना है। तो दोस्तों इसके बाद आपकी जो है लेटेस्ट पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोग्राफ लगेगी और आपके सिग्नेचर होंगे। तो दोस्तों इसके बाद बारी आती है इसके एप्लीकेशन परफॉर्मे की। तो ये जो आपका परफॉर्मा है ये आपने ब्लैक इंक से फिल करना है और आपका जो है ये पूरा कैपिटल लेटर में फिल होना चाहिए। तो दोस्तों इसमें आपने सबसे पहले अपना नाम लिखना है कैपिटल लेटर में, फादर नेम कैपिटल लेटर में, जेंडर आपका कैपिटल लेटर में आएगा। उसके बाद आपका परमानेंट रेजिडेंशियल एड्रेस आपने लिखना है, address of for communication, date of birth आपकी क्या है, एज आपकी कितनी बनती है इकतीस बारह दो हज़ार बीस तक, वो आप यहाँ पर लिखोगे। उसके बाद आपकी कैटेगरी आ जाएगी, जनरल है, ओबीसी है, एससी एसटी, वो आपने यहाँ पर लिखनी है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन लिखना है और स्पोर्ट्स गेम्स, स्पोर्ट्स इवेंट और गेम्स हैं वो उसके बारे में आपने यहाँ में यहाँ पर डिटेल में जानकारी देनी है। उसके बाद आपका जो है बेस्ट परफॉर्मेंस कौन सा है वो आप यहाँ पर लिखोगे। उसके बाद आपका नेक्स्ट जो आपका लेस्ट, लेटेस्ट परफॉर्मेंस है वो आपने साथ में लिखना है। तो दोस्तों इसके बाद आपकी जो है टेलीफोन नंबर या मोबाइल नंबर आएगा और आपने ईमेल आईडी लिखनी है। तो दोस्तों लास्ट में इसमें आपको डिक्लेरेशन दी गई है, वो आपने पढ़ने के बाद यहाँ पर प्लेस, डेट और सिग्नेचर करने है और नीचे अपना फुल नेम लिखना है। तो दोस्तों ये इसका एप्लीकेशन परफॉर्म है जो आपने सेंड करना है। तो दोस्तों इसके रिगार्डिंग अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमसे इसके बारे में पूछ सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।